नमस्कार। Kahani Gold में aaj suniye मेहरुन्निसा परवेज़ जी की लिखी कहानी क्यों नहीं। कोई बड़ी जोर जोर से दरवाज़ा पीट रहा था। नल के शोर में पहले मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया, पर बाद में एहसास हुआ तो मैंने जल्दी से नल बंद किया। तब अंदाज़ा हुआ कि कोई दरवाज़ा पीट रहा है। क्या बात है? कई घंटों में नहाना बंद करो और जल्दी बाहर आ जाओ। गुड़िया आईएएस में आ गई है, इन्होंने कहा। क्या? मैं चौंक पड़ी। मैंने जल्दी जल्दी कपड़े पहने और बाहर आ गई। मेरा कलेजा मुंह में फंस रहा था। देखा घर में हंगामा सा था। ओह, तो मैं एक आईएएस बेटी की माँ बन गई हूँ। इतनी सारी खुशी, एकाएक इतनी खुशियाँ मेरी झोली में कैसे आ गई? मैंने गुड़िया को खींचकर सीने से लगा लिया और इसका माथा चूम लिया। उसकी आंखों में खुशी के ढेर सारे आंसू थे। मेरी यह नन्ही सी बिटिया आईएएस हो गई है। मैं सोच सोच कर ही पागल सी हो रही थी। उसके पापा लगातार फोन लगा लगा कर अपने सारे दोस्तों को खबर दे रहे थे। रामू जीप में मिठाई लाने बाहर दौड़ा था। सारा घर सिमट कर एक कमरे में आ गया था। बाई, दीनू, रामू सबने जैसे काम न करने की हड़ताल कर दी थी और सब काम धाम छोड़कर गुड़िया को घेरे बैठे थे। मम्मी, क्या सच में मैं आईएएस हो गई? गुड़िया अविश्वास से पागलों सी बार बार मुझसे पूछ रही थी। इतनी बड़ी खुशी जिंदगी में मैं देख सकूंगी, इसकी कभी मैंने कल्पना नहीं की थी। जिंदगी में सोचा कभी पूरा नहीं हुआ था, पर आज उसे होता देख मैं खुद हैरान थी। बाहर से भी ढेर सारे फोन आ रहे थे। जो सुन रहा था वही फोन पर बधाई दे रहा था। और इस ढेर सारी जश्न भरी खुशी के वातावरण में भी मुझे उस दिन की बरसती निराश गुड़िया की आंखें याद आ रही थी। हमारे बंगले की एनेक्सी में रहने ट्रेनिंग में आया दिनेश निहायत शर्मीला सा सीधा सा लड़का था। पहले ही दिन जब वह मिलने हमारे यहाँ आया तो देर तक बैठा रहा। गुड़िया और नीतू को मसूरी अकादमी के किस्से सुनाता रहा। सब लोग उसकी बातों में दिलचस्पी ले रहे थे। किचन में जाकर मैंने दो तीन डिश बनाई। कम से कम पहली बार खाना खा रहा है तो ज़रा ढंग से तो खा ले। देर तक खाना चलता रहा, बातें होती रहीं। जब वह जाने लगा तो हम लोग बाहर बगीचे तक उसे छोड़ने आए। बाहर भी बातें चलती रहीं। हल्की हल्की ठंड शुरू हो गई थी। आकाश पर बहुत सुंदर चांद उगाया था। मैं बिना शॉल लिए ही बाहर आ गई थी, इस कारण ठंड लगने लगी थी। अचानक मैं अंदर की तरफ वापस उन लोगों को बातें करता छोड़ मुड़ी तो देखा अंधेरे बरामदे में गुड़िया खड़ी थी और दिनेश को देख रही थी। बाहर क्योंकि लाइट नहीं जल रही थी इसलिए उसने मुझे लौटते नहीं देखा था। अचानक मुझे पास देख वह हड़बड़ा सी गई और भीतर चली गई। मैं भी क्षण भर को सोच में पड़ गई।
क्या वास्तव में क्षण भर में ही कोई अपना सा लगने लगता है? दिनेश हमारे घर आता जाता रहता था। दिनेश, गुड़िया, नीतू सब बैठकर घंटों बातें किया करते। कभी कभी मैं भी बैठ जाती। इधर मैंने महसूस किया कि गुड़िया अचानक बड़ी हो गई है। उसकी आंखों में बचपने की ठुमक कम हो गई थी। अब उसकी जगह लाज के साए उतरने लगे थे। वह अब चुप चुप ज़्यादा रहने लगी थी। उसकी हर आहट, सुगंध, चाल ढाल मुझे बताने लगी थी कि वह सयानी हो गई है। और जैसा कि मैं बड़ों के मुंह से सुनती आई थी कि लड़की जब सयानी हो जाती है तो माँ की नींद उड़ जाती है। मैं भी रात को सो नहीं पाती थी। दिल की धड़कन बढ़ जाती थी। सीने को तकिए से दबाए इस करवट से उस करवट होती रहती थी। अचानक मुझे लगने लगा था कि गुड़िया अब गुड़िया नहीं रही, सयानी हो गई है। जिम्मेदारी का एहसास मुझे दबोचे रहता था। अब मैं बड़ी ही बारीकी से गुड़िया का अध्ययन करने लगी थी। मेरी आंखें सदा उसका पीछा करती। एक सयानी लड़की की माँ होने का एहसास मुझे हर क्षण सताने लगा था। अचानक उसमें परिवर्तन देखकर मैं भी विचार में पड़ गई थी। गुड़िया अब ढंग से सजने संवरने लगी थी। घंटों शीशे में अपने को निहारती, घंटों में नहाकर निकलती। मैं बरामदे में बैठी स्वेटर बुनती रहती, पर लगता मैं सलाइयों पर अपने मन के उधेड़ बुन को बुन रही हूँ, बांध और खोल रही हूँ। आंख सलाई पर होती पर मन भटकता रहता। दिनेश का हमारे घर आना जाना बढ़ गया था। वह कभी किताब के बहाने, कभी कैसेट सुनने के बहाने अक्सर घर में आ जाता, फिर घंटों नहीं जाता। उस दिन टीवी पर कोई फिल्म आने वाली थी। दिनेश, गुड़िया, नीतू सब कमरे में बैठे फिल्म आने का इंतज़ार कर रहे थे। मैं भी तैयार होकर कमरे में आई। दिनेश ने उठकर मुझे नमस्ते की तो मेरी नज़र एकदम से उसके नए स्वेटर पर गई। बड़ा ही सुंदर स्वेटर था। अरे तुमने तो बहुत प्यारा स्वेटर पहन रखा है, मैंने कहा। फिर गुड़िया से बोली, देख गुड़िया, उस दिन तो तेरे पापा के स्वेटर के लिए यही नमूना तो बनाने को कह रही थी, बनाने पर कैसा अच्छा खिला है ना। मैंने गुड़िया को देखा पर उसकी हालत देखकर मुझे लगा मैंने कोई गलत बात कह दी है। वह एकदम सकते की हालत में खड़ी थी। दिनेश भी परेशान सा खड़ा था। मुझे दोनों को देख बड़ी हैरानी हुई, भला मैंने ऐसा क्या कह दिया। तभी फिल्म शुरू हो गई, सब फिल्म देखने लगे, पर मेरा मन फिल्म में नहीं लगा। मैं उठकर अपने कमरे में आ गई और पलंग पर लेट गई। क्या दिनेश का स्वेटर गुड़िया ने बनाया है? पर कब? ढेर सारे प्रश्न मुझे तंग कर रहे थे। सहसा मुझे याद आया, कुछ दिन पहले गुड़िया ने कहा था, मम्मी मुझे एक नए डिज़ाइन का सलवार सूट सिलवाना है, कॉलेज में कई लड़कियों ने बनवाया है। मैंने हामी भर दी तथा उसे पैसे भी दे दिए कि अपने दोस्त के साथ जाकर पसंद का कपड़ा ले आओ। बाद में मैं व्यस्त सी हो गई और पूछना भूल गई। घर में कुछ मेहमान आ गए थे, मैं उनमें ही लग गई थी। कई बार ध्यान आया था कि पूछूं, गुड़िया ने सूट का कपड़ा लिया या नहीं। एक दिन ध्यान करके पूछा तो बोली, मम्मी टेलर को सिलने दे दिया है।
मुझे बड़ी हैरानी हुई, कपड़ा बिना मुझे दिखाए टेलर को दे दिया। यह लड़की इतनी बोल्ड कब से हो गई? घर की स्वामिनी होने के गर्व को चोट भी लगी। पर काफ़ी दिन हो गए, सूट सिलकर आया नहीं, मेरे भी दिमाग से बात निकल गई। एक दिन मैं डिज़ाइन की किताब में स्वेटरों की डिज़ाइन देख रही थी। एक डिज़ाइन पर मेरी नज़र ठहर गई। मुझे डिज़ाइन पसंद आ गई। सोचा इनके लिए नया स्वेटर बनाना है, क्यों ना यही डिज़ाइन डाल लूँ। मैंने गुड़िया को आवाज़ दी और उसे डिज़ाइन दिखाते हुए उससे राय ली। देख गुड़िया, तेरे पापा के स्वेटर के लिए यह डिज़ाइन कैसी रहेगी? अच्छी है मम्मी, कहते हुए गुड़िया ने वह किताब उठा ली। अपने आलस जोड़ों के दर्द के कारण मैं तो स्वेटर बनाने की बात टालती रही, पर आज उसी डिज़ाइन का स्वेटर दिनेश को पहने देखकर मैं हैरान थी। तो गुड़िया ने अपना सूट का कपड़ा नहीं लिया और ऊन ले आई। चुपके चुपके अपने कमरे में स्वेटर बनाती रही और वह भी वही डिज़ाइन जो मुझे अपने पति के लिए पसंद आई थी। उसने वही डिज़ाइन अपने खास उपहार के लिए चुना। बातें मेरे सामने खुलती जा रही थी, यानी चिड़िया के पंख तैयार हैं और वह अपना नया घोंसला बनाना चाहती है। मुझे बुरा भी लग रहा था और अच्छा भी लग रहा था। बुरा इसलिए कि गुड़िया बहुत बातें छिपाने लगी थी और अच्छा इसलिए कि वह स्वतंत्र हो रही थी, बराबर की हो गई थी। मैं देखती गुड़िया रात भर अपने बिस्तर पर जागती रहती। मैं कभी कोई टैबलेट वगैरह ढूँढने के बहाने उसके कमरे में जाती तो वह जागती मिलती। एक दिन जब मैं उसके लंबे बालों में तेल डाल रही थी तो मैंने उसके मन को टटोला। गुड़िया, दिनेश कैसा लड़का है? पहले तो वह सकपकाकर मुझे देखने लगी। उसके चेहरे का रंग काला सा पड़ गया, जैसे चोरी पकड़ ली गई हो। फिर वह सहज होकर शर्मासी गई। तुझे पसंद हो तो बोल, तेरे पापा से बात करूं। मम्मी, कहकर उसने मेरी गोद में अपना सर छिपा लिया। एक दिन जब ये दाढ़ी बना रहे थे तो मैंने बाथरूम में टॉवेल बनियान अंडरवियर लटकाते हुए कहा, क्या अब गुड़िया के लिए कुछ सोचना नहीं चाहिए? क्या सोचना चाहिए? उन्होंने बात को टालते हुए कहा, यही कि वह सयानी हो गई है, अब उसके ब्याह की बात सोचनी चाहिए। ठीक है, देखते हैं, सोच लेंगे। बात को टालते हुए उन्होंने दाढ़ी बनाकर वॉश बेसिन में ब्रश जल्दी से धोया। बात समाप्त करने की यह उनकी पुरानी स्टाइल थी। हमेशा वे इसी तरह किसी भी घरेलू मसले को इसी स्टाइल में समाप्त कर देते। फिर जल्दी से बाथरूम का दरवाज़ा भीतर से लगा लेते कि कहीं फिर कोई मसला ना सामने आ जाए। घरेलू मसले कहने का भी बस दाढ़ी बनाते समय मौका रहता और मैं इस मौके को नहीं चूकती थी, वरना सारे दिन वे हाथ से उड़ी चिड़िया की तरफ फुर्र हो जाते तो फिर हाथ ना आते। दिनेश कैसा रहेगा? मैंने जल्दी से उनके दरवाज़ा बंद करने से पहले अपनी बात कह डाली। जानती थी कि चूक गई तो फिर चूक गई। क्या? वे जैसे चौके और शीशे में अपनी शक्ल का घुमा घुमा कर निरीक्षण करने लगे कि दाढ़ी सही बनी है या नहीं। इस तरह भी वे मेरे मसले उठाने तक अपना एक न एक काम निपटा ही लेते थे।
मार दिया ना छक्का, उन्होंने पलटकर मुझे हैरानी से देखा। तुम औरतें होती बड़ी तेज हो, औरत न होती तो दुनिया चलती ही नहीं। सही में मेरा ध्यान तो कभी दिनेश की तरफ गया ही नहीं। आईएएस लड़का मिल जाए इससे अच्छा और क्या होगा। बाहर आकर मैं भी प्रसन्न थी, बस इसी उधेड़बुन में रही कि दिनेश के मन को कैसे टटोलें। आखिर एक दिन मैंने उसे पकड़ ही लिया। गुड़िया कॉलेज में थी, नीतू स्कूल गया था। नौकर को भेजकर दिनेश को दही बड़ा खाने के बहाने बुला लिया। जब वह आ गया तो दही बड़े की प्लेट उसके सामने रखकर मैंने उससे कई प्रश्न कर डाले। घर में कौन कौन है, क्या करते हैं, क्या पढ़ते हैं, कितनी बहनों की शादी हो गई, उसकी कहीं शादी तो तय नहीं हो गई? नहीं आंटी नहीं, कहते हुए वह शर्मासा गया। भाई मैंने तो इसलिए पूछा क्योंकि पता है मसूरी से ही लड़कों का हाका शुरू हो जाता है। वहां तो सुना है लोग लड़की और गठरी दोनों लिए घूमते हैं, फिर साथ की लड़कियों से भी चक्कर चल जाता है, तो सब कुछ पहले ही हो जाता है ना। हाँ आंटी सही है, वह हंसा। हाँ तुम्हारे अंकल कहते हैं जो लड़कियां अच्छी रहती हैं उनकी शादी तो वहीं साथ के लड़कों से तय हो जाती है, बची खुची तो सब छटा छटाया माल होती हैं। और आंटी बचे लड़के? उसने मजाक से पूछा। वह हम जैसी बेचारियों के पल्ले में बांधे जाने के लिए रह जाते हैं, मैंने हंसते हुए कहा। पर लड़कियों को तो छठा माल कह दिया जाता है, खुद उन्हें कहा जाए तो अकल सही हो जाए। अंकल कैसे छठे रह गए? उनका कहना है जब लड़की वाले आते थे तो वे खिसक जाते थे। सही बात तो यह है दिनेश, तुम्हारे अंकल को तो पता था कि आईएएस लड़की तो एक महीना भी चला नहीं पाती इनके साथ। तुम्हें गुड़िया कैसी लगती है? मैंने अचानक उसके कप में केतली से चाय डालते हुए पूछा। जी, वह जैसे चोरी करते अचानक पकड़ लिया गया हो, देर तक चुप रहा, फिर कप को देखते हुए बोला, आंटी आपने मेरी प्रॉब्लम समाप्त कर दी। कई दिनों से लगातार मैं भी यह सोच रहा था, पर आपसे बात करने की हिम्मत नहीं हो रही थी। हम अंतर्यामी जो ठहरे, मैं हंसी। दिनेश खुश खुश घर से गया। मैं भी सारा दिन खुश थी। बिटिया इतनी जल्दी निपट जाएगी यह तो सोचा ही नहीं था। साथ की मिसेज वर्मा, मिसेज शर्मा को देखो कितनी परेशान है। लड़की एमए किए पाँच साल से घर में बैठी है, दहेज इकट्ठा करते करते कुबेर का खजाना हो गया है। वे तो हर किसी के सामने बिटिया का सौदा करने बैठ जाती हैं, खुलेआम बोलती हैं पाँच लाख का तो सामान जोड़ लिया है, मांगेगा तो और दे देंगे। और उसने तो अभी गुड़िया के नाम पर एक रुमाल भी नहीं सिला है और बात तय हो गई। इसको कहते हैं तकदीर।
शाम को ये ऑफिस से लौटे तो टेलीफोन फाइल देखने की बजाय मुझे खोजने लगे घर में। मैंने भी सोचा कि आज बात क्या है, मुझे तलब करते ही पूछा, भाई क्या हुआ, कुछ दाना वाना चिड़िया को फेंका कि नहीं? चिड़िया? मैं ठुमकी, शेर कहो, शेर को दाना फेंकने की जरूरत नहीं होती, वह अपना शिकार खाने खुद ही आता है। अपना शिकार वह दूसरे को खाने नहीं देता। रियली? वे अचंभे में पड़ गए। तुम्हारे हाथ तो बड़े बड़े टेढ़े सीधे हो जाते हैं, चलो इसी बात पर बढ़िया चाय हो जाए। वह शाम बड़ी ही अच्छी गुजरी। शादी के बाद की मुझे याद नहीं इससे बढ़िया कोई शाम की हो या हम दोनों एक बिंदु पर जुड़े हों। मैं ढेर ढेर सपने बुनने लगी थी, अपनी आदत से मजबूर। बस जहां बैठती गुमसुम बैठ जाती और घंटों पहरों सपनों का हाट खोले बैठ जाती। बस मेरा समय कट जाता। कब दिन हुआ कब रात बीत गई पता ही नहीं चलता। गुड़िया को दुल्हन बनी देखती, दिनेश को दूल्हा। मैं सजी बनी बेटी की शादी की तैयारी में व्यस्त हूँ। खूब बड़ा शामियाना लगा है, ढेर सारे मेहमान, उपहार, दावत, जश्न, बैंड। गुड़िया को हल्दी लग रही है, नाच हो रहा है, सब छेड़ रहे हैं। दुल्हन बनी शर्माई सी गुड़िया को अपने ही रूप को यूं सजा सवरा और निखरा दोबारा देख कितना भला लग रहा है। खूब बनने गाए जा रहे हैं, बारात आई है, समधियों के लिए गालियां गाई जा रही हैं, सब दूल्हा दुल्हन को ही देख रहे हैं। हाय कैसी राम सीता की जोड़ी है, हाय गुड़िया को नजर न लग जाए। मैं एहतियातन लोहे का छोटा चाकू उसे दे रही हूँ। भावरें पड़ रही हैं। हाय यह क्या, मैं क्यों भावर देख रही हूँ? कहते हैं बेटी की भावर और नदी में बाढ़ पर आई भावर को नहीं देखना चाहिए। मैं आंखें बंद कर लेती हूँ। गुड़िया विदा हो रही है, वह मेरे गले से झूलकर रो रही है। हाय लड़की को कैसे विदा दूँ? आंख से आंसू बहने लगते हैं और मैं बैठे बैठे रोना शुरू कर देती हूँ। फिर मेरी तबीयत खराब होने लगती है और मैं जाकर पलंग पर लेट जाती हूँ और लंबी लंबी सांस लेने लगती हूँ। हमारा बंगला जो ढेर ढेर पेड़ों से घिरा था, बाहर की चकचक से दूर उसकी शांति मुझे अच्छी लगती थी। कचनार का बड़ा सा पेड़ जिसकी पत्तियां पीली पड़कर झड़ने लगी थीं, फूलों से ढकसा गया था। पेड़ की हर डाल फूलों से लद उठी थी। हल्के बैंगनी और सफ़ेद रंग के मिश्रित फूलों में बेहद आकर्षण था। कचनार के चांदनी रंग के तने को तोतों ने जगह जगह से खोखला कर उसमें अपने डेरे डाल लिए थे। मैं घर का काम निपटाकर यहीं आकर बैठ जाती थी और घंटों गुमसुम सी बैठी यहाँ की हलचल परखा करती।
अशोक और मौलसीरी की घनी छाया ने वहां ठंडक बना रखी थी। मौलसीरी की पत्तियां इतनी घनी थीं कि सूरज की घुसपैठ नाकाम साबित हो गई थी। तरह तरह की ढेर ढेर चिड़ियां थीं, जिनके शोर से वह शांत इलाका आबाद था। गुड़िया और दिनेश अब खूब फ्री हो गए थे, या मैंने उन्हें फ्री कर रखा था। वे घंटों अशोक और मौलसीरी की घनी छाया में बैठे रहते। शाम जैसे जैसे होने लगती, न जाने कहाँ कहाँ से ढेर ढेर चिड़िया झुंड के झुंड वहां आने लगती और अपने लिए सुरक्षित स्थान की टोह में आपस में लड़ने लगती। लगता था सारे आसपास के इलाके की चिड़ियां यहीं आकर रात में डेरे डालती थी। यह उनकी बेहद पहचानी सी जगह थी। कभी कभी तो अनगिनत चिड़ियों की आपस की चकचक से किसी मेले के शोर सा आभास होता। मनुष्य का आतंक भय हर जगह है, पर यहाँ चिड़ियों के आतंक ने मनुष्य को भी डरा रखा है। सोचते ही मुझे हंसी आ गई। गुड़िया और दिनेश मेरे पास आकर बैठ जाते और तब हम तीनों मिलकर भविष्य के सपने बुनते। देखो तुम्हारी पहली पोस्टिंग कहाँ होती है, मैं दिनेश से कहती। शादी पोस्टिंग के पहले ही हो जाए तो ठीक रहेगा। जब तुम वापस मसूरी को जाओगे तो दोनों साथ जा पाओगे, अच्छा रहेगा। एक दिन जब मैं बैठे बैठे गुड़िया की शादी का प्लान तैयार कर रही थी तो गुड़िया के पापा मेरे पास आकर बैठ गए। गुड़िया, दिनेश और नीतू दूसरे कमरे में बैठे ताश खेल रहे थे। तुमने दिनेश और गुड़िया को इतनी छूट दे रखी है, क्या यह ठीक है? क्यों, क्या हुआ, इसमें बुरा क्या है? मैंने चौंक कर पूछा। मान लो यह शादी नहीं हो पाई तो? क्यों नहीं हो पाएगी, मैंने चिढ़कर कहा। कोई हमारा जमाना थोड़े ही है जब चाहने वालों के लोग दुश्मन हो जाते थे, खुद माँ बाप दुश्मन हो जाते थे, अब इसे गुणों में शामिल कर लिया गया है। फिर भी अरे घर बैठे आईएएस लड़का मिल गया, यह क्यों नहीं सोचते? मैंने दिलेरी से कहा। इतने अच्छे लड़के के लिए तो हर कोई फंदा फेंकने बैठा है। अचानक दिनेश के घर से टेलीग्राम आया कि उसकी माँ बीमार है। सारे घर में हलचल सी मच गई। दिनेश के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। दिनेश को परेशान देखकर गुड़िया का चेहरा सूख गया। वह सारे दिन लगी रही और दिनेश के जाने की तैयारियां करती रही। मैं सारे दिन रसोई में लगकर रास्ते का खाना तैयार करती रही। तीन दिन का रास्ता था। दिनेश अकेला ही नहीं, सारा घर परेशान था। माँ बाप को दिखाने के लिए दिनेश ने गुड़िया के कई फोटो रख लिए। गुड़िया के पापा दिनेश को बार बार ताकीद करते रहे कि जाते ही माँ की खबर फोन से देना, फिर मौका लगते ही शादी की बात कर लेना आदि। सब दिनेश को छोड़ने स्टेशन तक गए। गुड़िया का रो रो कर मुँह लाल पड़ गया था। दिनेश का मुंह भी रुआसा हो गया था। दोनों की यह हालत देखकर मेरा दिल अलग डूबा जा रहा था। ट्रेन छूटी तो हम लोग दिनेश को विदा कर मुड़ गए, पर गुड़िया दूर तक जाती ट्रेन को देखते हाथ हिलाती रही और रोती रही। बड़ी मुश्किल से समझाकर हम लोग उसे वापस घर ला पाए।
अपना ही घर जैसे पराया हो गया था। सब यहीं था, सब कुछ अपने स्थान पर था, सारे लोग वही थे, पर जैसे दिनेश के न रहने से सब शून्य सा हो गया था। अजीब सा खाली खालीपन घर के कोने कोने में समा गया था। सब जैसे चुप चुप से हो गए थे। किसी के पास कहने को, बोलने को जैसे कुछ शेष नहीं रह गया था। पहले वही चिड़िया का शोर कान के पर्दे फाड़े डालता था, पर अब वही शोर कानों को अच्छा लगता था। लगता था चलो कोई बोल रहा है। गुड़िया अपने कमरे में ही पड़ी रहती, कभी खाती कभी नहीं खाती। यह तो दिनेश के जाने के बाद मुझे पता चला कि इस घर का हर काम दिनेश के लिए ही होता था। यहाँ तक कि मैं खाना भी पकाती थी तो दिनेश को ध्यान में रखकर। उसे तरह तरह की चीज़ें खाने का शौक था और जैसे सारी रसोई उसी के लिए बनती। अब तो खाना खाने की रुचि वाला कोई था ही नहीं। गुड़िया के पापा तो दस नखरों के साथ ले देकर दो रोटी पहले खाते थे, अब तो जैसे दो रोटी की भूख भी उनकी खत्म हो गई थी। जैसे किसी ने जादू की छड़ी घुमाकर जीता जागता महल पत्थर का कर दिया था। हम लोग दिनेश का इंतज़ार ही कर रहे थे और सोच सोच कर परेशान हो रहे थे कि पता नहीं उसकी माँ का क्या हाल है। गुड़िया टेलीफोन लगा लगा कर परेशान हो रही थी, पर दिनेश से बात नहीं हो पा रही थी। ऐसे संकट से भरे दिनों में अचानक दिनेश की लगभग एक माह बाद चिट्ठी आई। पहले तो सारा घर चिट्ठी के समाचार से खुशी से पागल सा हो गया, पर जब गुड़िया ने चिट्ठी पढ़ी तो वह लगभग चीख कर सोफे पर बैठ गई और रोने लगी। मैंने जल्दी से गुड़िया के हाथ से चिट्ठी ली और पढ़ी तो लगा मेरी तबीयत फिर खराब होने वाली है। सारा घर जैसे गुड़िया के दुख को ढो रहा था। दिनेश ने लिखा था कि उसकी मम्मी का देहांत हो गया और मरते मरते मम्मी की इच्छा उसे पूरी करनी पड़ी। उनकी बहन की अनाथ लड़की से उसे शादी करनी पड़ी। मम्मी ने तुरंत पंडित को बुलाकर अपने सामने फेरे डलवा दिए। दिनेश ने बहुत बहुत माफ़ी मांगी थी। पत्र पढ़कर मैं बहुत चक्की सी रह गई। गुड़िया अपने कमरे में जाकर बंद हो गई। मैं भी अपने पलंग पर आकर लेट गई। सारे घर में मातम सा छा गया। अब दिनेश के बिना इस घर की कल्पना भी नहीं हो सकती थी। नीतू ने दफ्तर फोन कर अपने पापा को सब बता दिया। वे भी दफ्तर से बदहवास से भागे आए और आते ही गुड़िया के कमरे की तरफ गए, पर उसका कमरा भीतर से बंद था। काफ़ी खटखटाने पर भी नहीं खुला तो फिर मेरे पास आकर पलंग पर बैठ गए। धैर्य रखो, इतना दुख करने से कैसे होगा, उन्होंने समझाने की गरज से कहा। चुप रहो, मैं चीखी। तुमने भी तो बस लड़कियों के साथ खिलवाड़ ही किया है। कभी प्रेम किया होता तो समझते दर्द को।
तुम तो हर बात में मुझे ही दोष देने लगती हो। वे दुखी हो उठे। आखिर मैं भी तो उसका बाप हूं ना। उनका इतना बोलना था कि मैं मुंह में रुमाल ठूस कर फूट फूट कर रो पड़ी। मेरा मन लहूलुहान हो रहा था। पहले प्रेम की चाहत कितनी होती है, मन को उस पहले सपने के टूटने का कितना दर्द होता है। इंसान जिंदगी भर के लिए कमज़ोर हो जाता है, यह बात मैं जानती थी। सारे लोग कहते थे सुंदरता में गुड़िया मुझ पर गई है, पर किस्मत में भी वह मुझ पर जाए, यह बात मैं सोच भी नहीं सकती थी। इसलिए आज फिर एक सपने का, एक जिंदगी का, एक मूरत का तोड़ा जाना मुझे भीतर से खल रहा था। इस दर्द को मैं पहचानती थी, पर इस दर्द को गुड़िया भी पहचाने यह सह नहीं सकती थी। शीशम के उस विशाल वृक्ष की लगभग सूखी टहनियों पर, जिसके हरे पत्ते पीले पड़कर झड़ गए थे, उसकी नंगी होती टहनियों पर अक्सर भरी दोपहर को ढेर सारी फाख्ता रंग बिरंगी काली चिड़िया आकर बैठ जाती और अपने आप में डूबी सी जाड़े की दोपहर का सेक लेती थी। शीशम का पेड़ ऊंचा था, इसी कारण उसकी टहनियों पर धूप भी काफी देर तक टिकती थी। आज शीशम की टहनियों पर काले रंग की लंबी चोंच वाली चिड़िया आकर बैठी थी। मैं अपने कमरे की खिड़कियों के पास चुप सी खड़ी बगीचे की चहल पहल को देख रही थी। मटमैले छितरे हुए बादल को लगभग छूता एक पक्षी अपनी जिद में उड़ा जा रहा था, जैसे बादलों को ललकार रहा हो कि तुमसे ऊंचा मैं उड़ सकता हूँ। मैं देर तक आकाश को देखती रही। जिस दिन से दिनेश की चिट्ठी आई थी, मैं गुड़िया से बोली नहीं थी। बोलती भी क्या, जानती थी सांत्वना देने से दर्द और बढ़ जाता है। जाने एकाएक कहाँ से मुझ में हिम्मत आ गई और मैंने अपने को सहेजा समेटा। बाथरूम में जाकर मुंह हाथ धोया और अलमारी से निकालकर बढ़िया साड़ी बदली। बालों को खोलकर जूड़ा बनाया, यानी अपने को हर तरफ से चुस्त दुरुस्त किया। अपनी ज़िंदगी की हार मुझे स्वीकार थी, पर मैं बच्चों को उनकी ज़िंदगी में हारने नहीं देना चाहती थी। कमरा खोला तो देखा वह मनहूस सूरत बनाए छत को एकटक देख रही थी। उसे देखकर मेरा मन फिर भावुक होने लगा, पर मैंने तुरंत अपने को संभाला और उसे पुकारा, गुड़िया। मेरी आवाज़ पर वह जैसे डाल के तोड़े हुए फूल की तरह मेरी गोद में सिमट आई और तड़प कर रोने लगी। मम्मी, मम्मी, अब मैं क्या करूं? वह मेरी गोद से चिपकी हुमक हुमक कर रोती रही। मैं देर तक उसकी पीठ को सहलाकर उसे धीरज देती रही और फिर मैंने उसके माथे को चूमते हुए कहा, गुड़िया, दिनेश की इस बुजदिली का यही तमाचा भरा जवाब होगा कि अब तुम खुद आईएएस बनकर दिखाओ। मैं दूसरी माँ की तरह तुम्हें अच्छे रिश्ते का झूठा आश्वासन नहीं दूंगी। दुनिया में कहीं अच्छा नहीं है। जो व्यक्ति खुद स्वावलंबी होगा वही दुनिया का सच्चा आनंद प्राप्त कर सकता है और आत्मनिर्भर होने के लिए साहस, विश्वास एवं परिश्रम की अति आवश्यकता है। छोटी छोटी विपत्तियां जो हमेशा इंसान को कमज़ोर कर देती हैं, इनसे परे हो जाओ, अपने को ठोस बना लो।
क्या सच? गुड़िया ने चौंक कर मेरी ओर मुंह उठाया। मैं क्या आईएएस बन सकती हूँ? उसने पहली बार मुझे अच्छे से देखा। उसकी आंखों में ढेर सारे आंसू भरे थे। इसके बावजूद उस पे चमक थी। हाँ, क्यों नहीं? मैंने उसमें आत्मविश्वास भर दिया। गुड़िया की भीगी आंखों में नई राहत, नई चमक तैर गई और उसकी आंसू भरी आंखें मुस्कुरा उठी थीं। अभी आप सुन रहे थे मेहरुन्निसा परवेज जी की लिखी कहानी क्यों नहीं।